और पंद्रा अगस्त दो हजार तेईस तक चलेगा हमारी यहां माननेता है कि जब कभी ऐसा आउसर आता है तब सारे तिर्थों का एक साथ संगम हो जाता है आज एक राष्ट के रूप में भारत के लिए भी ऐसा ही पवित्र आउसर है आज हमारे स्वादिन्ता संगराम के कितने ही पुन्यतिर्थ कितने ही पवित्र केंद्र सावर्मति आश्रम से जुड़े रहे है स्वादिन्ता संगराम की पराकाष्टा को प्रणाम करने वाली अन्नमान की सल्यूलर जेल अरुनाचल प्रदेश से एंग्लो इंडियन वार की गवा की केकर मौनिंग की भुमी मुंबई का अगस्त क्रांती मैदान पंजाब का जलिया वाला बाग उत्तर प्रदेश का मेरट काकोरी और जासी देश भर में से कितने ही स्थान पर आज एक साथ इस अम्रुत महवसव का स्री गणेश हो रहा है ऐसा लग रहा है जैसे आजहादी के असंख संगर्ष असंख बलिदानों का और असंख तपस्याओं की उर्जा पूरे भारत में एक साथ पुनर जागरुत हो रही है मैं इस पुन्य अवसर पर बापु के चरणों में अपने स्रधा सुमन अर्पित करता हूँ मैं देश के स्वाधिंता संगराम में अपने आपको आहूत करने वाले देश को नेत्रुत्व देने वाली सभी महान विभुत्यों के चरणों में आदर पुर्वक नमन करता हूँ उनका कोटी कोटी बंदन करता हूँ मैं उन सभी वीर जवानों को भी नमन करता हूँ जिनोंने आजादी के बाद भी राष्ट रक्षा की परंपरा को जीवित रखा देश की रक्षा के लिए सर्वोच्च बलिदान दिये शहीद हो गए जिन पुन्य आत्माओं ने आजाद भारत के पुनन निर्माण में प्रगती की एक एक इट रखी 75 वर्ष में देश को यहां तक लाए मैं उन सभी के मैं उन सभी के चर्णों में भी अपना प्रणाम करता हूँ साथियों जब हम गुलामी के उस दौर की कल्पना करते हैं जहां करोडों करोडों लोगों ने सद्यों तक आजादी के सुबह का इंतजार किया तब यह एसास और बढ़ता है कि आजादी के 75 साल का उसर कितना आइतिहासिक है कितना गवरव शाली है इस परव में शास्वत भारत की परंपरा भी है स्वाधिन तासंगराम की परचाई भी है और आजाद भारत के गवरवान्वित करने वाली प्रगती भी है इसलिए अभी आपके सामने जो प्रेजेंटेशन रखा गया उसमें अम्रुत महोसव के पांच स्तंभों पर विशेश जोर दिया गया है Freedom Struggle, Ideas at 75, Achievements at 75, Actions at 75 और Results at 75 यह पांचों स्तंभ आजादी की लड़ाई के साथ साथ आजाद भारत के सपनों और कर्तवियों को देश के सामने रखकर आगे बढ़ने की प्रेरणा देंगे इनी संदेशों के आधार पर आज अम्रुत महोसव की वेबसाइट के साथ चर्खा अभ्यान और आत्म निर्वर इंक्यूबेटर को भी लॉंच किया गया है भायों और बेहनों इतिहाँ साक्षी है कि किसी राष्ट का गवरो तबी जागरत रहता है जब वो अपने स्वाभिमान और बलिदान की परंपराओं को अगली पीडी को भी सिखाता है संसकारित करता है उन्हें इसके लिए निरंतर प्रेरित करता है किसी राष्ट का भविश तबी उजवल होता है जब वो अपने अतीत के अनुभवों और विराष्ट के गर्व से पल पल जुड़ा रहता है फिर भारत के पास तो गर्व करने के लिए अथा भंडार है सम्रुद्ध इतिहास है चेतना मैं सांसकृतिक विरासत है इसलिए आजादी के 75 साल का ये अवसर एक अमृत की तरह वर्तमान पीजी को प्राप्त होगा एक ऐसा अमृत जो हमें प्रतिपल देश के लिए जीने देश के लिए कुछ करने के लिए प्रेरित करेगा साथियों हमारे यहां वेदों में एक वाक्य है मृत्यों मृक्षियं मामृताम अर्थात हम दूख कष्ट कलेश और विनास से निकल कर अमृत की तरब बढ़ें अमर्ताकी और बढ़ें यही संकल्प आजादी के इस अमृत महोचव का भी है आजादी का अमृत आजादी का अमृत महोचव यानि आजादी की उर्जा का अमृत आजादी का अमृत महोचव यानि स्वादीं ता सेनानि और प्रेणाओं का अमृत आजादी का अमृत महोचव यानि नए विचानों का अमृत नए संकल्पों का अमृत आजहादी का अमुरुत महोचव यानि आत्म निर्भरता का अमुरुत आर इसलिए ये महोचव राष्ट के जांगरन का महोचव है ये महोचव सुराज के सपने को पुरा करने का महोचव है ये महोचव वैश्विक शांति का विकास का महोचव है साथियों अमुरुत महोचव का सुभारम दांडी यात्रा के दीन हो रहा है उस एक्तिहासिक छण को पुनरजीवित करने के लिए एक यात्रा भी अभी शुरू होने जा रही है यद्बूत संयोग है कि दांडी यात्रा का प्रभाव और संदेज भी वैशाही है जो आज देश अमुरुत महोचव के माध्यम से लेकर आगे बढ़ रहा है गांदी जी की इस एक यात्रा ने आज़ादी के संगर्ष को एक नई प्रेणा के साथ जन जन से जोड दिया था इस एक यात्रा ने अपनी आज़ादी को लेकर भारत के नजरिये को पूरी दुनिया तक पहुचा दिया था ऐसा एतिहासिक और ऐसा इसलिए क्योंकि बापू की दांडी यात्रा में आज़ादी के आगर्ष के साथ साथ भारत के स्वभाव और भारत के संसकारों का भी समावेश्ता हमारे हाँ नमक को कभी उसकी कीमत से नहीं आका गया हमारे हाँ नमक का मतलब है इमानदारी हमारे हाँ नमक का मतलब है विश्वास हमार यहां नमक का मतलब है वफादारी हम आज भी कहते हैं कि हमने देश का नमक खाया है ऐसा इसलिए नहीं क्योंकि नमक कोई बहुत किम्ती चीज है ऐसा इसलिए क्योंकि नमक हमार यहां स्रम और समानता का प्रतीक है उस दौर में नमक भारत की आत्मन निर्भरता का एक प्रतीत था अंग्रेजों ने भारत के मुल्यों के साथ साथ इस आत्मन निर्भरता पर भी चोट की भारत के लोगों को इंग्लेंड से आने वाले नमक पर निर्भर हो जाना पड़े गांधी जी ने देश के उस पुराने दर्द को समझा जन जन से जुड़ी उस नफ़ को पकड़ा और देखते ही देखते ही यांदोलन हर एक भारतिय का अंदोलन बन गया हर एक भारतिय का संकल्प बन गया साथियों इसी तरह आजादी की लड़ाई में अलग-अलग संग्रामों अलग-अलग गटनाओं की भी अपनी प्रेणाए है अपने संदेश हैं जिने आज का भारत आत्म साथ कर आगे बढ़ सकता है 1857 का स्वातंत संग्राम मात्मा गांधी का विदेश से लोटना देश को सत्याग्रे की ताकत फिर याद दिलारा लोकमान्य तीलक का पुननस्वराज का आहवान नेताजी सुभाज संद्र बोच के नेत्रुत्व में आजाधिन फोच का दिल्ली मार्च दिल्ली चलो ये नारा आज भी हिंदुस्तान भूल नहीं सकता है 1942 का आवे विश्मन यांदोलन अंग्रे जो भारत छोड़का वद्गोश ऐसे कितने ही अंगिनत पड़ाओ जिन से हम प्रिर्णा लेते हैं उर्जा लेते हैं ऐसे कितने ही हुतात्मा सेनानी है जिनके प्रती देश हर रोच अपनी करतग्यता व्यक्ष करता है 1857 की क्रांती के मंगल पांडे ताट्या तोपे जैसे वीर हो अंग्रेजों की फोज के सामने निर्विक गरजना करने वाली राणी लक्ष्पी बाई हो कित्तूर की राणी चन्नमा हो राणी गाइडीन लू हो चंदर से खराजार रामपसाद बित्मल बगत सी सुख़देव राजगुरु अत्फा उल्लाखा गुरुरामसी टिटुस जी पोल रामा सामी जैसे वीर हो या फिर पंडित नहरु, सरदार पटेल, बावा साब आमबेड कर, सुभास चंदरबोत, मौलाना आज़ाद, खान अब्दुल गफार खान, भीर सावर कर, जैसे अंगिनत जन्नायक ये सभी महान व्यक्तित्व आज़ादी के आंदोलन के प्रस दर्शक रहे हैं, आज़ी के सपनों को भारत बनाने के लिए, उनके सपनों का भारत बनाने के लिए, हम सामुहिक संकल्प ले रहे हैं, इनसे प्रेरणा ले रहे हैं, साथियों हमारे स्वाधिन्ता संग्राम में ऐसे भी कितने आंदोलन है कितने ही संगर्ष है जो देश के सामने उस रूप में नहीं आये जैसे आने चाहिए थे ये एक एक संग्राम संगर्ष अपने आप में भारत की असत्य के खिलाब सत्य की शसक्त गोशनाए है ये एक एक संग्राम भारत के स्वाधिन सभाव के सबूत है ये संग्राम इस बात का भी साथ साथ प्रवाण है कि अंदियाएं शोशन और हिंसा के खिलाब भारत की जो चेतना राम के युग में थी महा भारत के कुरुक्षेत्र में थी हल्दी घाटी की रणभूमी में थी सिवाजी के उद्गोश में थी वही सास्वत चेतना वही अदम में शावरिय भारत के हर खेत्र हर वर्ग और हर समाज ने आजहादी की लड़ाई में अपने भीतर प्रज्वलित करके रखा था जननी जन्म भूमिष्च स्वरगाद अपिकरियसी ये मंत्र आज भी हमें पिलना देता है आप देखिए हमारे इसी तियाज को कोल आंदोलन हो या हो संगर्ष खासी आंदोलन हो या संथाल क्नांती कछोहा कछार नागा संगर्ष हो या कुका आंदोलन भील आंदोलन हो या मुंडा क्रांती सन्यासी आंदोलन हो या रमोसी संगर्ष, कितूर आंदोलन, त्रावनकोर आंदोलन, बारडोली सत्यागरह, चंपारन संत्यागरह, संभलपूर संगर्ष, चुवार संगर्ष, मुंदेल संगर्ष, ऐसे कितने ही, कितने ही संगर्ष और आंदोलनों ने देश के हर भुभाग को हर कालखन में आजादी की जोती से प्रज्वलीत रखा इस दौरान हमारी सिख गुरु परंपरा ने देश के संस्कृति अपने रिची रिवाद के रक्षा के लिए हमें नहीं उर्जादी प्रेरणा दी त्यांग और बलीदान का रास्ता दिखाया और इसका एक और अहम पक्ष है जो हमें बार-बा सानलन कि इस जोती को निरंतर जागृत करने का काम। पूरण पश्ची मुततर दक्षेन वहार दिशा में हर क्षेत्र में हमारे संतों ने महनतों ने आचारियों ने वगवदों ने निरंतर किया था एक प्रकार से बक्ती अंदोलन ने राष्ट्र व्यापी स्वाधिन्ता अंदोलन की पिठी का तयार की थी पूर्व में चैतन्य महाप्रभू रामक्रिश्य प्रमौस स्रीमत्संकर देव जैसो संतों के विचारों ने समाच को दिशा दी अपने लक्ष पर केंद्रीत रखा पच्चिम में मिराबाई एकनाथ तुकाराम रामदाद नर्शी मैता हुए उत्तर में संत्रामानाथ कबिर्दास गोस्वामी तुल्दीदास सुर्दास गुर्णानादेख संत्राईदास दक्षिण में मादवाचारिय निम्बकार चारिय बलवाचारिय रामानुजा चारिय हुए बक्ति कान के इसी खंड में मलिक मुहमद जैसी रस्खान सुर्दास केश्रवदास विद्यापती जैसे मानुभाव ने अपनी रचनाओं से समाज को अपनी कम्यां सुधारने के प्रेरिज किया ऐसे अनेकों व्यक्तित्मों के कारण यह अंदोलन छेत्र की सीमा से बाहर कि छेत्र की सीमा से बाहर निकल करके पूरे भारत के जन जन को अपने आप में समेट लिया आजादी के न सकने के आंदोलनों में ऐसे कितने ही से नानी संत आत्माएं ऐसे अनेक वीर बलिदानी है जिनकी एक एक गासा अपने आप में इतिहास का एक एक स्वर्णि मद्याए है हमें इन महानायकों महानायकाओं उनका जीवन इतिहास विदेश के सामने पहुचाना है इन लोगों की जीवन गासाएं उनके जीवन का संगर्ष हमारे स्वतंत्र दांदोलन के उतार चड़ाओ कभी सभलता कभी असभलता हमारी आज की पीड़ी को जीवन का हर पाट सिखाएगी एक जुड़ता क्या होती है लक्ष को पाने की जिद्ध क्या होती है जीवन का हर रंग वो और बहतर तरीके से समझेंगे भाई और बैनों आपको याद होगा इसी भूमी के वीर सपूत शाम जी कृष्ट वर्मा अंग्रेजों की धर्ती पर रहकर उनकी नाक के नीशे जीवन की आखरी सांस तक आजाजी के लिए संगर्ष करते रहे लेकिन उनकी अस्तियां साथ दसकों तक इंतजार करती रही कि कब उने भारत माता की गोध नसीब होगी आखिर कर दोजार तीन में विदेश से शाम जी कृष्ट वर्मा के अस्तियां मैं अपने कंडे पर उठा करके लिए आया था ऐसे कितने ही कितने ही सेनानी है देश पर अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोग है देश के कौने कौने से कितने ही दलीद आदिवाती मैलाए और युवा हैं जिनोंने असंगिंग तप और त्याग किये याद करिए तमिल नाडू के 32 वर्ष ये नौजवान कोडी कात कुमरान उनको याद कीजे अंग्रे जोने उस नौजवान को सीर में गोली मार दी लेकिन उन्होंने मरते हुए भी देश के जंडे को जमीन में नहीं गिरने दिया तमिल नाडू में उनके नाम से ही कोडी कात सब्द जुड गया जिसका आर्थ है जंडे को बचाने वाला तमिल नाडू की ही वेलू नाचियार वो पहली मारानी थी जिनों अंग्रेजी हकुमत के खिलाब लडाई लड़ी थी इसी तरह हमारे देश के आदिवासी समाज ने अपनी वीरता और पराक्रम से लगातार विदेशी हकुमत को गुटनों पर लाने का काम किया जारखण में भगवान बिर्सा मुंडा उन्होंने अंगेरी जोंको चुनोती दी थी तो मुर्मु भाईयों ने संथाल अंदोलन का नेत्रुत्व किया था ओडिसा के चक्रा विशोई ने लड़ाई छेड़ी तो लक्ष्मन नायग ने गांधिवादी तरीकों से चेतना फैलाई आंदर प्रदेश में मन्निम विरुडी यानी जंगलों के हीरो अलूरी सिराराम राजु ने रंपा आंदोलन का बिगल फुका था पासल था खुंग चेरा ने मिजोराम की पहड़ियों में अंग्रेजों से लोहा लिया था